हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का मेरा YouTube channel micro online service Ashta में। आज हम बात करने वाले मध्य प्रदेश rojgar sahayak bharti 2022 के नोटिफिकेशन के बारे में, जो काफ़ी समय पहले से आ चुका है। गवर्नमेंट के निर्देश के अनुसार 2022 में rojgar sahayak की भर्ती होने की है। कुल पद इसमें कितने होंगे, शैक्षणिक योग्यता क्या रहेगी, उसके बाद इसमें आयु क्या रहेगी और P G D C A D C A दोनों ज़रूरी रहेगा। इसके बाद में अंक किस प्रकार से मिलेंगे, ये सारी जानकारी इस वीडियो के द्वारा हम सारी जानकारी समझते हैं। फॉर्म कब से और कहां से भर पाएंगे, ये सारी जानकारी हम समझते हैं। नियुक्ति संबंधी नोटिफिकेशन दिशा निर्देश आ चुका है दोस्तों। यहाँ से सारी जानकारी हम समझते हैं क्या क्या दिया है। दिए गए निर्देश के अनुसार ग्राम पंचायत जहां मनरेगा योजना स्थापित की गई थी वहां के अनुसार सारी डिटेल दी गई है। इसमें व्यय बहुत ज़्यादा होता था, इस कारण से rojgar sahayak rojgar sahayak की ज़रूरत लगी। इसके बाद अनिवार्य योग्यता क्या रहेगी, मध्य प्रदेश शिक्षा विभाग मंडल बारहवीं पास होना कंपलसरी रहेगा। किसी भी बोर्ड से आपके पास ट्वेल्थ पास होना अनिवार्य रहेगा। इसमें मध्य प्रदेश शासन द्वारा किसी भी बोर्ड से अगर आप बारहवीं पास किया है तो आप एलिजिबल रहेंगे, यानी कि फॉर्म भर सकते हैं। अगला पॉइंट समझते हैं, नियुक्त किए जाने वाले कैलेंडर एक जनवरी 2000 जो भी रहेगा उसमें 18 वर्ष होना अनिवार्य रहेगा, यानी कि अभ्यर्थी को उसी उसमें 35 साल तक लास्ट डेट रहेगी। इसमें अभ्यर्थी का आवेदन ग्राम पंचायत का स्थानीय निवासी होना अनिवार्य रहेगा और स्थानीय निवासी हेतु आवेदक नाम उक्त ग्राम पंचायत भारत सरकार निर्वाचन मतदाता सूची में आपका पंजीकरण होना अनिवार्य रहेगा, अदरवाइज आप फॉर्म नहीं भर सकते। ग्राम पंचायत में कम से कम तीन स्थान पर निवासी फॉर्म भर सकता है। इसके अलावा संबंधित ग्राम पंचायत सीमा में लगे हुए पंचायतों में स्थानीय निवासी के विचार किया जाएगा। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं। यहाँ शैक्षणिक योग्यता कंप्यूटर आपके पास होना चाहिए, यानी कि P G D C A D C A आपके पास अगर किया गया है, तीन में से कुछ भी आपके पास अलाउ हो सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये सारी जानकारी आप स्क्रीन बोर्ड पर देख सकते हैं कौन कौन सी शैक्षणिक योग्यता रहेगी। इसमें मैं आपको खास करके बता देता हूँ, इसमें अकाउंटेंसी, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, ये जो भी आपके पास हो, जो आपने किया हो, वो भी अलाउ रहेगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं दोस्तों, उद्यमी प्रशिक्षण के लिए computer application, data entry operator या आर्किटेक्ट छः महीने का प्रशिक्षण कोर्स अगर आपके पास है तो आप फॉर्म भर सकते हैं। rojgar sahayak के लिए एक वर्ष का अनुभव होना अनिवार्य रहेगा, तभी आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। चयन प्रक्रिया के बारे में समझते हैं। rojgar sahayak की नियुक्ति कार्यक्रम समन्वय नेतृत्व अधिकारी के द्वारा ही की जाएगी। इसके बाद में अगला पॉइंट रहेगा दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो सारी बातें समझ में आएगी।
जिला कार्यक्रम समन्वयक द्वारा ROJGAR SAHAYAK के पदों की पूर्ति हेतु समाचार पत्र के द्वारा आप तक पूरी जानकारी को प्रकाशित करेंगे। सारी प्रोसेस जो है समाचार के पत्रों के द्वारा सभी जानकारी को प्रकाशित करेंगे। इसके बाद अगला पॉइंट है, उपरोक्त समन्वय कार्यक्रम के आधार पर ग्राम पंचायत द्वारा ROJGAR SAHAYAK की नियुक्ति के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित करने की सूचना जारी की जाएगी। आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाने की सूचना प्रति ग्राम पंचायत कार्यालय में और जनपद पंचायत कार्यालय में और तहसील कार्यालय के सूचना पटल पर अनिवार्य रूप से प्रकाशित की जाएगी। दोस्तों, सारी जानकारी इन तीनों जगह पर आपको मिल जाएगी। इसके बाद में दो या दो से अधिक अभ्यर्थी की समान अंक की स्थिति होने पर किस प्रकार से प्राथमिक चयन की जाएगा, ठीक है, इसमें समझते हैं। सबसे पहले है अनुसूचित जाति महिला के लिए, अनुसूचित जनजाति पुरुष के लिए दूसरे नंबर पे ये रहेगा। फिर तीसरा रहेगा अनुसूचित जाति महिला, फिर चौथा रहेगा अनुसूचित जाति पुरुष, पांचवा रहेगा अन्य पिछड़ा वर्ग महिला, छठा रहेगा अन्य पिछड़ा वर्ग पुरुष, सातवां रहेगा सामान्य महिला और आठवां रहेगा सामान्य पुरुष। इसके बाद भी दो या दो से अधिक अभ्यर्थी के समान अंक अगर स्थिति बनती है तो अधिकतम आयु की उम्मीदवार प्राथमिकता दी जाएगी। इसके बाद में इसमें पच्चीस हज़ार पोस्ट की पूरी वैकेंसीज निकाली गई है, लेकिन प्रकाशन कब जारी होता है उसमें सारी जानकारी आपको मिल जाएगी।